नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कंपेयर करेंगे Samsung, LG और Whirlpool की सबसे बढ़िया डबल डोर फ्रिजेस का। और इस वीडियो में के अंत तक आपको पता चल जाएगा कि कौन सा है सबसे बढ़िया इन तीनों ब्रांड्स में से डबल डोर रेफ्रिजरेटर में। तो वीडियो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले बात करते हैं इन तीनों फ्रिजेस का कैपेसिटी। तो जो Samsung वाला डबल डोर रेफ्रिजरेटर है उसका जो टोटल कैपेसिटी है 253 लीटर्स का है और फ्रीजर का जो कैपेसिटी है वो है 69 लीटर्स का। LG का जो टोटल कैपेसिटी है 260 लीटर्स का है और फ्रीजर का कैपेसिटी है 75 लीटर्स का। वहीं पे जो Whirlpool का टोटल कैपेसिटी है वो है 265 लीटर्स का और फ्रीजर का जो कैपेसिटी है 75 लीटर्स का। तो अगर आपको फ्रीजर का कैपेसिटी ज़्यादा चाहिए तो आप जो है LG या Whirlpool ले सकते हो। ओवरऑल अगर आपको कैपेसिटी सबसे ज़्यादा चाहिए तो आप Whirlpool ले सकते हो, उसमें सबसे ज़्यादा आपको कैपेसिटी मिलता है। तो सेकंड जो पैरामीटर है वो है एनर्जी कंजम्पशन का। तो कितना इलेक्ट्रिसिटी बिल जनरेट होता है अगर आप जो है चौबीसों घंटे इस फ्रिजेस को चलाते हो। तो Samsung का जो एनुअल एनर्जी कंजम्पशन है पूरे साल में ये खर्चा होता है वो है 193 किलोवाट आवर्स का। वहीं पे LG में खर्चा होगा 198 किलोवाट आवर्स का, वहीं पे Whirlpool में खर्चा होगा 190 किलोवाट आवर्स का। तो सबसे कम जो एनर्जी कंजम्पशन है वो है Whirlpool का। अभी बात करते हैं Samsung का जो डबल डोर रेफ्रिजरेटर है उसके बारे में। तो ये जो है आप सोलर एनर्जी में चला सकते हो। जी हाँ, अगर आपके घर पे सोलर पैनल है तो सोलर पैनल को आप जो है इससे कनेक्ट कर सकते हो और ये सोलर में भी चलता है। होम इन्वर्टर, अगर आपके पास इन्वर्टर है तो इन्वर्टर में भी ये चलता है। तो इसमें आपको डोर अलार्म दिया जाता है। जब भी आप दरवाजे को खोलते हो तो ये जो है एक अलार्म बजाता है ताकि आप जो है समझ जाओ कि आपको डोर को बंद करना है। और जितना देर तक आप डोर को बंद करके रखते हो उतना बढ़िया आपको कूलिंग मिलता है और उतना एनर्जी कंजम्पशन आपका कम होता है। अगला जो इसमें दिया गया है पावर कूल टेक्नोलॉजी, इसमें एक बटन दिया जाता है पावर कूल का। अगर आपको फटाफट कोई चीज को जो है ठंडा करना है, चाहे आपने कोई कोल्ड ड्रिंक लाया हो या फिर आप कोई ग्रोसरी को फटाफट कूल करना चाहते हो, तो आप जो है इस पावर कूल बटन को यूज कर सकते हो। जो नेक्स्ट वाला जो फीचर इसमें दिया गया है वो है डिओडोराइजर का। तो डिओडोराइजर फिल्टर जो है, जो स्मेल्स रहता है खाने में या फिर बहुत दिन तक अगर हम लोग कुछ चीज को रखते हैं खाने को तो उसमें जो स्मेल आता है उसको रिमूव करता है थ्रू एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर्स। तो ये कार्बन फिल्टर्स दिया जाता है। डिजिटल डिस्प्ले आपको इसमें देखने को मिल जाता है। सारा चीज आप ऊपर डिजिटल डिस्प्ले पे देख सकते हो जो कि फ्रिज के ऊपर वाले पैनल में दिया गया है। और इसमें आपको टफेंड ग्लास सेल्स देखने को मिल जाता है फ्रिज के अंदर, जो कि अप टू 175 केजी तक कैरी कर पाता है। इसमें आपको एक कूल पैक भी दिया जाता है, तो अगर बिजली चलाई जाती है और उस टाइम अगर आप कूल पैक में कोई भी चीज रखते हो फ्रीजर के अंदर तो वो जो है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के बिलो फ्रोजन रहता है अप टू 12 आवर्स। तो ये फीचर भी दिया गया है। तो अभी बात करते हैं इसकी प्राइसिंग का। तो ये जो Samsung का double door refrigerator है ये आपको मिल जाता है चौबीस हजार पांच सौ रुपए में। ध्यान रखिएगा, जब भी मैं इस वीडियो को बना रहा हूं उस टाइम का जो है प्राइस मैं आपको मेंशन कर रहा हूं, बाद में हो सकता है इनका प्राइसेस वेरी कर जाए, तो उसके लिए मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हर एक डबल डोर फ्रिज का नीचे Best Buy Links दे के रखा है, वहां पे जाके आप इन सारे डबल डोर फ्रिजेस को चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और फिर इनको खरीद भी सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं, अभी बात करते हैं LG का फ्रिज के बारे में, इसकी फीचर्स जान लेते हैं। इसमें आपको एक डोर कूलिंग प्लस फीचर दिया गया है। तो जो फ्रंट के डोर पैनल होता है ना, वहां पे नॉर्मली कूलिंग ज्यादा अच्छा नहीं होता है क्योंकि कूलिंग जो है पीछे से आता है। तो यहाँ पे एक एडिशनल जो है वेंट आपको दिया जाता है डोर के फ्रंट एंड में, ताकि उस एरिया में भी कूलिंग आपको अच्छे से मिल सके। यहाँ पे आपको टेम्पर्ड ग्लास सेल्स दिया जाता है जो कि हेवी लोड कैरी कर सके और कोई स्पिलेज भी नहीं होता है इन ग्लास सेल्स में। और इसमें आपको एक ऑटो स्मार्ट कनेक्ट का ऑप्शन दिया गया है, तो ऑटो स्मार्ट कनेक्ट की मदद से आप अपने होम इन्वर्टर के साथ इस फ्रिज को कनेक्ट कर सकते हो। इसमें जो सबसे खास बात है, इसमें आप जो है दो लीटर तक बॉटल स्टोर कर सकते हो, जो कि बहुत कम रेफ्रिजरेटर में दिया जाता है ये वाला ऑप्शन। और इसमें एक जेट आइस टेक्नोलॉजी दिया गया है जिसमें कि आप आइस जो है सिर्फ और सिर्फ 90 मिनट्स यानी डेढ़ घंटे में बना सकोगे। तो अगर मैं प्राइसिंग की बात करूं इस LG की रेफ्रिजरेटर का, तो वो आ जाता है आपको पच्चीस हजार तीन सौ रुपए में आपको ये फ्रिज मिल जाता है। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे Whirlpool का जो फ्रिज है इसके बारे में बात करते हैं। इसको आप इजीली अपने होम इन्वर्टर के साथ कनेक्ट कर सकते हो। इसमें आपको फाइव इन वन मोड्स दिया जाता है, तो एक ऑल सीजन मोड आपको मिलता है, एक शेफ मोड मिलता है, एक डेजर्ट मोड मिलता है, एक पार्टी मोड मिलता है और एक डीप फ्रीज मोड मिल जाता है। तो ये पांच मोड्स में आप इस फ्रिज को चला सकते हो। इसमें आपको तीन सेंसर्स दिया जाता है। तो एक जो है लोड को सेंस करता है, कितना लोड आपने डाला है, कितना खाना आपके फ्रिज में है। एक वेदर को कंडीशन को भी चेक करता है कि चाहे वो समर की सीजन हो, चाहे विंटर की सीजन हो या मानसून की सीजन हो, और आप कितना देर फ्रिज को यूज करते हो, कितना देर आप डोर को खुला छोड़ते हो। तो ये तीनों चीज ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंसर्स है वो सेंस करके फिर आपको बहुत ही बढ़िया कूलिंग और लॉन्ग लास्टिंग फ्रेशनेस प्रोवाइड करता है। तो इसमें जो है आपको एक जियोलाइट टेक्नोलॉजी भी दिया जाता है जो कि फ्रूट्स और वेजिटेबल को जो है राइप होने से रोकता है और उनको बहुत लंबे समय तक फ्रेश भी रखता है। तो इसमें जो है एक एंटी माइक्रोब्लॉक एडिटिव भी दिया जाता है जिसके मदद से अप टू 99% बैक्टीरियल ग्रोथ को ये रोक पाता है और आपकी फ्रूट्स और वेजिटेबल बिल्कुल फ्रेश रहता है।
तो इसकी अगर मैं प्राइस की बात करूं तो ये आपको मिल जाता है 26,500 यानी छब्बीस हज़ार पाँच सौ रुपए में। तो ये था कंपैरिजन Samsung, LG और Whirlpool की डबल डोर रेफ्रिजरेटर का। तो ये तीन जो LG, Samsung और Whirlpool की डबल डोर फ्रिज है सबसे बढ़िया है मार्केट में। अगर आपको कोई भी डबल डोर फ्रिज लेना है आप इन तीनों में से ही लीजिएगा। तो अगर आपको इन तीनों में से कोई भी फ्रिज खरीदना हो तो मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन तीनों फ्रिजेस का Best Buy Links देख रखा है, वहां पे जाके आप इनको चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और फिर अपना मन पसंदीदा डबल डोर फ्रिज खरीद सकते हो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो अगर आपको कोई भी डाउट है इस कंपैरिजन वीडियो से रिलेटेड तो नीचे कमेंट जरूर करना और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म।